हेलो एवरिवन आज हम रगुवीर सहाई की कविता हंसो हंसो जल्दी हंसो पर बात करेंगे तो अगर हम इस कविता को पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि जहां ये कविता एक और करारा व्यंग करती है तो वहीं पर दूसरी और मजबूर्यों की खोजबिन करती हमें नजर आती है सबसे पहले हम जानेंगी थोड़ा बहुत परिचे रगुवीर सहाई के बारे में कि वो साठोतरी कविता के दौर के रश्णाकार माने जाते हैं नई कहानी आंदोलन में इन्होंने प्रमुक भूमी का निभाई थी तो सबसे पहले देखें कि रगुवीर सहाई का जन्म लखनाव में हुआ था 1929 में 9 दिसंबर को और उनके जो पिता थे वो एक सिक्षक थे अध्यापक थे और ये मध्धमवरगिये सिक्षित परिवार से थे और जब हम इनके बारे में जानते तो मैं पता चलता है कि दो वर्ष बाद ही इनके जन्म के इनकी माता का दिखानत हो गया था बालक रगवीर साहाई की सिक्षा दिक्षा लखनाव में ही हुई थी फिर लखनाव विश्विधाले से इन्होंने 1951 इच में अंग्रेजी यानि की एम में किया था इंग्लिश लिट्रेचर में उसके बाद इंटर में अध्यन काल से ही इन्होंने कविता लिखने का शौप इनको हो गया था और इन्होंने कविता लिखना शुरू कर दिया था और इसमें इन्होंने जो पत्रिकाए थी उस टाइम में प्रतीक आजकल इन सब में इन्होंने अपनी कविताएं इनकी उसके बाद फिर इन्होंने आकाशवाणी और दिल्ली के समाचार विभाग में उपसंपादक का कारेभार समाला फिर उसके बाद इनकी शादी 1957 में हुई थी और तब इन्होंने आकाशवाणी से त्याटपर्द देकर मुक्त लेखन से जीवन यापन को अपना आधार बना लिया फिर इन्होंने इसी वर्ष इन्होंने हमारी हिंदे शीर्षक से कविता लिखी थी युक चेतना पत्रिका थी उसमें ये छपी थी इस कविता को लेकर काफी बवाल मचा था और इस कविता में हिंदी को इन्होंने दुहाजू की बीवी कहा था जिस पर अन्यक टीका डिपड़ियां हुई लेकिन इस विवाद की माध्यम से रगुवीर सहाय हिंदी कविता जगत में काफी चर्चेत हो गए अगस 59 में 1959 में आकाशवाणी में तीन साल अनुबंद पर इनकी न्युक्ती हुई फिर आकाशवाणी से मुक्त होने पर इन्होंने द्यानिक नव भारत टाइम्स में विशे संवादादा के रूप में इन्होंने काम किया तो इस परकार हमें पता चलता है कि उन्होंने आकाशवाणी में भी काम किया है नव भारत टाइम्स में भी एक लंबे टाइम तक उन्होंने संवादादा के रूप में काम किया है विशे संवादादा ऐसे करके उन्होंने काम किया और फिर आगे जब हम इनके साहित्तिक युगदान की बात करते हैं तो हमें पता चलता है कि रगुवीर साहे हिंदी जगत में एक कवी के रोप में अधिक जाने जाते हैं और साहित्ते जगत की उस पीड़ी से ये हैं जो स्वाधिन्ता अंदोलन की समाप्ती पर रश्चनरा शील हुआ था स्वाधिन्ता प्राप्ती के पाद जो नई कावेधारा उबर कर सामनी आए उसमें रश्चनकारों का एक बड़ा समदा लोग तांत्री मुल्यों के प्रती उदासीन और गयर राश्नीती विरोधी होता गया आपको बताना चाहूंगे कि रगवियोस हाय कहते हैं कि हम सभी को राश्नीती में भाग लेना चाहिए अगर हम राश्नीती में भाग नहीं लेंगे तो जो यह पूंचिवादी है यह बड़े-बड़े उच्छवर्ग है और वो राश्नीता जेने हम पर राश्नीती करने के लिए थोपा गया है, वो हम पर राशनीती करना शुरू कर देते हैं, इसलिए हमें राशनीती में इंटरस्ट लेना चाहिए, हमें देखना चाहिए कि क्या कैसे हो रहा है, जिसे अगर GST लागू हो रहे हैं, तो GST का क्या कैसे असर पढ़ रहा है, हमें समझार पत्रों में इ आनना चाहिए ऐसा रगुबीर सहाय कहते हैं यह उस समय के शाशक वर्ग की एक अपेक्षा भी थी कि इस नए मध्य वर्ग को उस आदर्श भावन और जनतातिक मुल्यों से काड़ दिया जाए जो समाजिक रुपांतरन को बढ़ावा देते हों ठीक है और इस तरह हम जब हसो हसो जल्दी हसो कहान संग्रा के बारे में पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि उन्होंने समाजिक और नैतिक सरुकार को संकेतित किया है अपनी कविताओं के माध्य हम से चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी कविता हम तो यहां पे हसो हसो जल्दी हसो पहला पैरग्राफ हम पढ़ते हैं इसका हसो तुम पर निगाह रखी जा रही है हसो तुम पर निगाह रखी जा रही है का मतलब है कि आज के सोशल मीडिया के दौर में प्राइविसी जैसा कुछ है नहीं है ना तो प्राइवेट लाइफ रखना अपने आपने एक चैलेंजिंग काम है हर जगा CCTV लगे हुए हैं ठीक है तो आप ऐसे में प्राइविसी बहुत बड़ा मैटर भी हो जाता है और तुम्हें हसना है क्योंकि चारों जो निगाहें हैं वो कौन कहां से तुम्हें देख रहा है तुम्हें खुद भी नहीं पता होगा इसलिए क्या है कि तुम्हें हसना है और क् शक होगा कि इस सक्ष यो जो सक्ष है शर्ण में शामिल नहीं और मारे जाओगे यहाँ पर उनकी कहने का मतलब है कि तुम्हें हसना है लेकि इस तरह भी नहीं हसना है कि तुम बहुत जादा खुश नजर आओ मतलब उस भीड में उस भीड में सिर्फ शामिल होना है और उनके साथ मिलकर हसना है ना तुम्हें बहुत जादा खुश होकर हसना है और ना ऐसा हसना है कि तुम्हारी आवाज भी ना पता चले क्योंकि अगर तुम बहुत जादा खुश होका होना लगा क्या? कि ऐसी दारों और इतनी देनिय स्थिती में भी यह इतना खुलकर क्यों हस रहा है फिर उन्हें तुम् ONPR शक होने लगेगा और फिर तुम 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 पर शक होने लग जाएगा तो फिर कहीं न कहीं तुम्हें वहां से हटा दिया जाएगा और तुम्हें शक्की नजर से देखा जाएगा और इससे क्या होगा कि तुम मारे भी जा सकते हो ठीक है यहाँ पर जो कवी है वो यही कहना चाहता है कि कभी इतना ना हसना कि तुम व्यवस्था से पीड़ी थो कुंटी थो ये बात उन तक पहुँच जाए ठीक है तो सिर्फ इतना हसना है कि उस भीड़ में तुम शामिल हो जाओ इतना जादा नहीं हसना कि तुम उस व्यवस्था से बहुत जादा पेड़ी तो ये बात उन लोगों तक पहुँचाए अगर ये बात पहुँच गई तो तुम मारे जाओगे हस्ते हस्ते किसी को जानने मत दो किस पर हस्ते हो सब को मानने दो कि तुम सब की तरह परास्त होकर एक अपनापे की हसी हसते हो जैसे सब हसते हैं बोलने के पजाए यानि कि सिर्फ तुम ही व्यवस्था से पेड़ित नहीं हो बाकि लोग भी पेड़ेत थैं और तुम ही उस बेड़ के साथ जैसे बागी लोग हस रहे हैं वो आवाज नहीं उठा रहे हैं तुम भी आवाज मत उठाओ तुम भी बस सब कुछ सहते जाओ ठीक है किसी को ये अभास न होने दो कि तुम बहुत जादा पेड़ी तो इस ववस्ता से और तुम एकदम हार चुकी हो इसलिए अब तुम बहुत जोर-जोर के हस रहे हो ठीक है तो सब के साथ मिल कर तुम्हें हसना है ऐसी बात वो करते हैं क्याँ पर बिसिकलिए उन्होंने बोला है कि जब-जब आपको नहीं हसना चाहिए तब ही आप हस देते हो तो आपकी हसी कितनी कुचसित है कितनी गलीज है उस पर ये कविता लिखे गई है जितनी देर उंचा गोल गुमबत गूंसता रहे उतनी देर तुम बोल सकते हो अपने से गूंस थमते थमते फिर हसना क्योंकि तुम चुप मिले तो प्रतिबात के जुर में फसे अंग में हसे तो तुम पर सब हसेंगे और तुम बच जाओगे यहां पर वो कहते हैं रगवीर सहाए कि जब हाटे मार कर सब हस रहे हो तो भले उस भी तुम ना हसो थोड़ा शान हो जाओ और अपनी भडास निकालो लेकिन जैसे ही सब हसने उनकी जो आवाज यह धीरे धीरे रुखने लग जाए तुम भी हसना अंत में हसना शुरू कर दो ताकि उनको लगे कि हाँ यह भी हस जहा था यह भी हमारे साथ शामल था हमारे पक्षमी था और अगर तुम चुप मिलोगे तो फिर तुम्हे विरोध के सुर्मे तुम फस सकते हो हाँ माना कि अगर तुम अंत में हसते हो तो कहीं न कहीं सब ये समझेंगे तुम किस ख्यालों में खोए थे और तुम पर सब हसने लग जाएंगे तुम मजाक बंचा होगे फिर आंगे वो कहते हैं हसो पर चुटकुलों से बचो उसमें शब्द है कहीं उसमें अर्थ नहो जो किसी ने सो साल पहले दिये हो यहाँ पर वो कहते हैं कि हसना है लेकिन उन शब्दों से बचो जिनके अर्थ अब बिलकुल वियर्थ हो गए है बहुत पूराने घिसे पिटे शब्द हैं जिसे वाटसअप पे पूराने जो चुटकुले हैं या फि न्यूस पेपर में आने वाले जो चुटकुले हैं उन पर मत हसो कहीं न कहीं उसमें वो जो शब्द है ना शब्दों में गहरे अर्थ चुपे हुए हैं उस पर मत हसो तुम ठीक है उस पर वो कहते हैं कि उन अर्थों के बीच में गहरा व्यंग है उस पर मत हसो जो किसी ने सो साल पहले दियो हूँ ठीक है तो वो उन वर्टसप वाले मैसेजजेज पर वर्टसप जोक्स पर न्यूस पर शुटकुलों पर हसने की बात पर वो कहते हैं कि हाँ महां तुम मत हसो फिर वो आगे कहते हैं बहतर है कि जब कोई बात करो तब हसो ताकि किसी बात का कोई मतलब ना रहें यहाँ पर बह ना समझ होते हैं, जान बुच कर बेवकूफ बनते हैं, ठीक है, तो उन ना समझों में भी अगर तुम अपनी बात रखना चाते हो, तो बहुत गंभीरता से मत रखो, क्योंकि वहाँ पर तुमारी गंभीरता वाली बात नहीं सुने जाएगी, तो ऐसे लोगों में भी अगर बात कहना चाते हो, तो हस्ते हस्ते हुए कहो, ताकि तुम अपने मन की भडास भी निकाल सको, और जो तुम कहना चाते हो, वो भी कह सको, और उन्हें पता भी ना चले, ठीक है, फिर आगे है, और ऐसे मुकों पर हसो, जो की अनिवारे हो, जैसे गरी पर किसी ताकतवर की मा जहां कुछ कर नहीं सकता उस गरीब के सिवाए और वह भी अक्सर हसता है कि यहां पर रगवीर साह कहते हैं कि हमीं ऐसी मौकों पर हसना चाहिए जहां पर अनिवारे हो जहां पर जैसे किसी गरीब पर किसी ताकतवर की मार, जब कोई गरीब होता है, और उस पर कोई ताकतवर अत्यचार करता है, उसका शोषण करता है, उसको बिना किसी गलती के मारता पिरता है, तो ऐसे मुकों पर हसो, जहां कोई कुछ नहीं कर सकता, उस गरीब के सिवाए, वे भी अकसर हसता है, मतलब एक ग पिहाड़े देने की टाइम आई और मालो उसका 400 रुपया बन रहा है उसे 200 रुपया थाइसो रुपया दिया जा रहा है और फिर ऐसे में क्या है उसका शूषण हो रहा है और उस पर भी उसको जब वो अपने हक लिए बात करता है तो ठेकेदार कहीं न कहीं उससे हस कर उसको नीचा दिखा कर उसको उसका पूरा पैसा नहीं दे रहा है ठीक है तो ऐसे मुखो पर उस ठेकेदार वो व्यंग रूप में मतला हस कर उसकी बेज़ती कर रहा है और उसको आगे भगा दे रहा है फिर उससे पीछे वाले मज़ूर को कहता है तुम अपना पैस लो तो कहीं गई ऐसे मौकों पर तुम हसो ऐसी बात रगवीर सहाय कर रहे है इसके पीछे बहुत बड़ा व्यंग छुपा हुआ है वो मजबूरी छुपी हुई है कि कैसे वो व्यवस्ता है उसके खिलाफ आवाज उठाने के बजाए उसके साथ मिलकर तुम हस रहे हो तुम कुछ नही उनको अभास दिला सकता है कि आप उनके पक्ष में नहीं हैं इसलिए आपको हसना होगा ताकि उनको यकीन हो जाए कि आप उनके पक्ष में हैं इस कविता के माद्यम से रगवीर सहाय ये भी बताना चाते हैं कि कैसे कैसे लोगों को सामने कैसे हसना पड़ता है हमें दो वक की रोटी के लिए ठीक है और साथ ही यहां पर अर्थ की गंभीर पढ़ते इस कविता में छुपी होई है हमें इस कविता को पढ़कर पता चलता है कि अपने पर जो है चुटकुले बनते हैं जैसे औरतों पर चुटकुले बनते हैं कमजोर पर चुटकुले बनते हैं गरी पर चुटकुले बनते हैं काले पर नाटे आदी उन सभी लोगों पर चुटकुले बनते हैं जो हमसे कमतर है और उन छुटकुलों पर जब हम ना हसे क्योंकि हमको समझ आ रहा है कि ये गलत है तो हसना बहुत मुश्किल है और उस भीड में अकेले खड़े रह पाना बहुत ही मुश्किल होता है तो ऐसे में उसका विरोध करने के बजाए रगवीर साही हां पर ब्यांक करते हुए कहते हैं कि तुम भी उसमें शामिल हो जाओ तुम भी हसो तुमें सब कुछ पता होने के बाद भी कि ये गलत है उसके बाद भी तुम हसो क्योंकि अगर तुम नहीं हसोगे तो फिर तुम्हारे लिए ये खत्रा बन जाएगा तुम्हारे अस्तित्रों के लिए खत्रा बन जाएगा और जो शोशन की तलवार है वो तुम्हारे गरदन पर भी टंग जाएगी और फिर वो कहते कि वहाँ इसले हसनाय की ना हसने पर तुम्हारी जो गर्दन नप जाएगी वो कितनी दारोड हसी है उस पर ये कविता बात करती है फिर आगे है ये कविता कि हसो हसो जल्दी हसो इसके पहले की वह चले जाएं उनसे हाथ मिलाते हुई नजरे नीचे किये आपको याद दिलाते हुई हसो कि तुम कल भी हसे थे ये यहाँ पर जो नजरे नीचे किये हुए की बात है वो इसलिए क्यूंकि नजरे सच बोल जाती है और नजरे मिलाना विरोत का भी प्रतीक है enlightened तो इसलिए नजरे नीचे किये हुए हसो तुम और फिर वो कहती है कि उनको याद दिलाते हुए कि तुम कल भी हसे थे मतलब ताकि उनको पता चले उनको यकीन हो जाए कि तुम उनके पक्ष में हो इस कविता के माध्यम से जो बैमान हसी जूटी हसी उसमें किस प्रकार समंजस से के लिए संतुलन के लिए वैक्ति हसता है अपने संस्था में किसी भी संस्था में जहां वो काम कर रहा है उस पर बात किये गई है अपने बास भले गलत हो लेकिन कहीं न कहीं व्यक्ति को दो वक्त की रोटी के लिए उसमें हां में हां मिलाते हुए हसना पड़ता है उसके पक्ष में मुलना पड़ता है उस पर ये कव पीचे कितने मजबूर है उसके पीचे कितनी मजबूर हैं उस पर यह कविता बात करती है तो इस परकार हसो हसो जल्दी हसो कविता को हमने बहुत जादा आसान भाशा में बहुत बैतरीन तरीके से समझा है I hope कि आपको रगवीर सहाय के बारे में मोटा मोटा च्छे से पता चलके है और साथ ही लाइफ में कभी भी आपकी जो हसों सो कविता आएगी तो आप अच्छा बैतर परफॉर्म करेंगे आप किसी दूसरे को भी समझाने में सफल होंगी और बहुत अच्छे से समझा पाएंगे और यह आपके MSD टूकी कविता थी एक्जाम में इस कविता पर साप्रजंग व्याख्या आ सकती है तो इस कविता पर आप साधान भाश्रा में है और बहतर करना इसी के साथ थैंकियो सो मस्ट थैंकियो फॉर वाचिंग टेक क्यार बबाए